हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? हमारे यूट्यूब चैनल Phata phat math में आप लोगों का स्वागत है। आज हम remainder theorem का लास्ट पार्ट जो है, पार्ट थर्ड लेकर आए हैं। इससे पहले दो पार्ट बनाए हुए, दो पार्ट वीडियो, वो देख सकते हैं आप, उसमें अच्छे से आपको समझ में आएगा। आज जो लास्ट है, जो एक टाइप का और क्वेश्चन पूछा जाता है आपके एग्जाम में, फैक्टोरियल वाला क्वेश्चन। फैक्टोरियल वाला क्वेश्चन आज आप लोगों को बताएंगे। तो फैक्टोरियल आप लोग जानते होंगे, नहीं जानते तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। फैक्टोरियल का सिंबल ये होता है, ये तो ऐसे तीन को ऐसे कर देगा, ये एल बना के तो इस फैक्टोरियल हो गया, या तो तीन लिख के ऐसे दे दिया तो ये फैक्टोरियल हो गया। इसको कैसे लिखते हैं, जैसे फैक्टोरियल तीन दे दिया तो इसको लिखेंगे कैसे, तीन गुना दो गुना एक, मतलब जो फैक्टोरियल में हो उससे एक कम करते हुए लिखते गुना गुना में चल जाएंगे, या एक से स्टार्ट करेंगे वहाँ तक जाएंगे, या जो दिया हुआ उससे स्टार्ट करके एक तक जाएंगे। तो मतलब इसका मतलब छः हो गया इसका वैल्यू। ऐसे ही तीन फैक्टोरियल है तो तीन गुने दो गुने एक, इसका भी छः होगा। आशा करता हूँ यहाँ तक समझ गए होंगे। चलिए आगे, यानी कि फैक्टोरियल वाला जो, जो किस टाइप का क्वेश्चन आता है उसको समझने से पहले एक चीज़ और आप लोगों को समझा देते हैं। पहले भी हम समझाए हैं, उतना डिटेल में नहीं है, इसमें थोड़ा डिटेल में समझाएंगे। जैसे आपको बोला जाए ये रिमाइंडर वाला है तो थोड़ा जानना ज़रूरी है। तीन में अगर पाँच से भाग दिया जाए, तीन में पाँच से भाग दिया जाए शेषफल क्या होगा? शेषफल आप सीधा बोल दीजिए तीन में पाँच से भाग नहीं लगेगा, इसका रिमाइंडर तीन ही होगा। तो ये तीन ही क्यों होगा और कुछ क्यों नहीं हो सकता है? हो सकता है, इसमें दो पॉसिबिलिटी, एक पॉजिटिव में एक नेगेटिव में। तो मतलब मैक्सिमम हम लोगों को क्या सिखाया जाता है या जो भी हमारा थ्योरम है कि पॉजिटिव में आंसर देना है, तो इसीलिए हम लोग थ्री दे देते हैं। तो इसका नेगेटिव में भी आंसर आएगा। तो चलिए देखते हैं आखिर क्यों होता है। एक चीज़ आप ये सब चीज़ समझने से पहले एक चीज़ और आप लोग को जान लेना पड़ेगा कि जीरो, जीरो वह छोटी से छोटी संख्या है, सबसे छोटी संख्या जीरो है जिसमें किसी भी संख्या से भाग दे, भाग लग सकता है। ये आप लोग बचपन से पढ़ते होंगे, बचपन में ही पढ़ाया होगा पाँचवें छठे क्लास में। जीरो एक ऐसी संख्या, सबसे छोटी संख्या है जिसमें कितनी भी बड़ी संख्या से आप भाग दे सकते हैं। तो उसी कॉन्सेप्ट पे इसमें भी बनता है। अब देखिए हमको देखना है ये पाँच, पाँच को देखना है, पाँच से तीन में भाग नहीं लगेगा, तीन से छोटी कौन सी संख्या है जिसमें पाँच से भाग लगेगा, तीन से छोटी कौन सी संख्या है जिसमें पाँच से भाग लगेगा, तो दो में लगेगा नहीं, एक में लगेगा नहीं, तो जीरो, जीरो में पाँच से भाग लगता है। ये हम यानी क्लियर किए हैं कॉन्सेप्ट। तो जीरो में पाँच से जब भाग लगता है तो शेषफल क्या बचेगा, यहाँ प्लस में थ्री। अब देखिए तीन से बड़ी ऐसी कौन सी पहली संख्या है जिसमें पाँच से भाग लगे, चार में लगेगा नहीं, पाँच में लगेगा, पाँच में लग रहा है, पाँच में लग रहा है, तो पाँच में जब लग रहा है तो पाँच तीस से कितना अधिक है, दो अधिक है, तो इसमें यानी कि माइनस दो लिख सकते हैं। तो यही तो हम यानी कि पहले वीडियो और दूसरे वीडियो में इसी पे तो डिस्कस किए थे, एक प्लस तीन प्लस में तीन आएगा, एक माइनस में दो आएगा। और एक चीज़ इसमें ध्यान देने वाली है, यहाँ जो हर में जो रहेगा पाँच है ना, यहाँ इस दोनों का सम जो कहते हैं, इस दोनों का जोड़ हमेशा इसके इक्वल होगा। देखिए तीन दो पाँच हो रहा है ना, ये चीज़ बिल्कुल मैथ जो है फैक्ट पे चलता है, कोई भी चीज़ बना है तो वो फैक्ट पे ही चलेगा मैथ में। तो चलिए ये आशा करता हूँ ये चीज़ समझ गए होंगे। इसका थोड़ा सा इम्प्लीमेंटेशन यहाँ पे होगा इसीलिए हम बता दिए। अब चलिए बिना देरी किए क्वेश्चन पे चलते हैं। जैसे क्वेश्चन आपको दे दे factorial one plus factorial two plus factorial three plus factorial four dot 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 plus में करते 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 फैक्टोरियल एक सौ तक जाए। इसमें बोले आपको कि बारह से भाग दे के शेषफल क्या होगा, इसमें पूछ दे शेषफल क्या होगा। इसको बनाने का क्या तरीका है, अब देखिए, आप देखिएगा यहाँ एक, एक में बारह से भाग लगेगा नहीं, तो इस मेथड को लेके तो एक इसका शेषफल हो जाएगा, प्लस में दो में बारह से भाग लगेगा नहीं लगेगा तो इसी मेथड से फिर दो भी ले सकते हैं आप, दो शेषफल बचेगा। तीन, तीन में तीन का फैक्टोरियल क्या होगा, तीन का फैक्टोरियल तीन दूनी छः, छः में बारह से भाग लगेगा नहीं लगेगा, छः में बारह से भाग नहीं लगेगा तो शेषफल क्या होगा, या तो प्लस में छः आएगा या तो माइनस में छः आएगा, तो प्लस वाला छः ले लेते हैं। ठीक, छः में देखिए यहाँ इधर समझिए, छः में अगर हम बारह से भाग देंगे तो लगेगा नहीं, उससे छोटी संख्या लेना है। छोटी संख्या क्या है, जीरो, जीरो में बारह से भाग देंगे तो प्लस में छः आएगा एक। दूस-, दूसरी यानी कि छः से बड़ी संख्या कौन है जिसमें बारह से भाग लगता है, दूसरी छः से बड़ी संख्या सात में नहीं लगेगा, आठ में नहीं लगेगा, नौ में नहीं लगेगा, दस में भी नहीं लगेगा, ग्यारह में भी नहीं लगेगा, बारह में लगेगा। बारह में लगेगा तो छः से कितना यानी कि अधिक है, उतना माइनस कर देंगे। तो या तो प्लस में छः ले सकते हैं या तो माइनस में छः ले सकते हैं, दोनों कंडीशन में आपको हम बता सकते हैं। लेकिन फिलहाल हमको लेना ये इजी लग रहा है पॉजिटिव में, तो हम पॉजिटिव में ले लिए छः। चलिए प्लस में अब देखिए चार का फैक्टोरियल क्या होता है, चार का फैक्टोरियल अगर निकालने बोले तो चार गुना तीन गुना दो गुना एक, यही ना होगा, चार गुना तीन गुना दो गुना एक डिवाइडेड बाय बारह। देखिए ये कट जा रहा है, चार तिया तीन तीन खत्म। मतलब जब पूर्ण तरह से भाग लग जाए कोई भी संख्या में, मान लीजिए दस में पाँच से पूरी तरह से भाग लगता है तो दो बार में पूरी तरह से भाग लगता है, शेषफल कितना होता है, जीरो। तो उसी तरह चार तिया बारह दूनी चौबीस में से जब बारह से भाग लगता है शेषफल क्या हो जाएगा, जीरो। तो फैक्टोरियल चार के मान में अगर बारह से भाग दे रहे हैं, चार का मान होता है चौबीस में बारह से भाग दे रहे हैं तो शेषफल जीरो आ रहा है, तो इसका मतलब जीरो हुआ। प्लस में इसके आगे तो फैक्टोरियल पाँच होगा। अब फैक्टोरियल पाँच को भी देख लेते हैं, फैक्टोरियल पाँच को लिखते हैं पाँच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक, उसमें बारह से भाग देना। इसमें भी देखिए कट रहा है, चार तिया तीन तीन खत्म। मतलब इसके आगे फैक्टोरियल चार के आगे जो भी फैक्टोरियल में एक सौ तक जाएगा तो वो जीरो ही आते जाएगा, ये जीरो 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 ही आते जाएगा, उसका रिमाइंडर मतलब शेषफल जीरो ही आते जाएगा।
तो उसको यानी कि जीरो ही काउंट करना है। अब यहाँ से शुरू गिनना शुरू करें, zero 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 zero, यहाँ तक तो जीरो ही आएगा रिमाइंडर। उसके बाद छः दो आठ एक नौ, तो फाइनली क्या आ गया नौ बटे बारह। अब देखिए इसमें हम क्या बताए हैं, तो इसका एक तो नौ होगा प्लस में एक माइनस में थ्री होगा, ये दोनों का जोड़ हो रहा है बारह। और ऐसे भी यानी कि अगर माइनस माइनस वाला वैल्यू लेते हैं तो बारह में से तीन घटाएंगे तो नौ आएगा, तो इसका मतलब रिमाइंडर नौ आया, नौ आपका शेषफल हुआ, यही आंसर हो गया। आशा करता हूँ ये बिल्कुल अच्छी तरह से समझे होंगे, नहीं समझे तो एक और क्वेश्चन ऐसे तो शेषफल क्या होगा, अब शेषफल क्या होगा निकालिए, कुछ नहीं करना है। फैक्टोरियल एक का मान कितना होता है, एक होता है, एक में हम अठारह से भाग देंगे तो शेषफल एक ही आएगा, प्लस फैक्टोरियल दो का मान दो होता है, दो में अठारह से भाग देंगे दो ही शेष बचेगा, शेषफल सिर्फ निकालना है, शेषफल लिख रहे हैं। अब फैक्टोरियल तीन का मान छः होता है, छः में अठारह से भाग देंगे तो इसका भी छः ही शेषफल आएगा, प्लस फैक्टोरियल चार का मतलब चौबीस होता है, चौबीस में अगर अठारह से भाग देंगे, से भाग देंगे छः हुआ इसका यानी कि रिमाइंडर। अब देखिए फैक्टोरियल पाँच लेते हैं, फैक्टोरियल पाँच को कैसे लिखेंगे, पाँच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक डिवाइडेड बाय अठारह। देखिए कट रहा है, तीन छः अठारह, दो तिया छः, ये भी नहीं कटेगा, मतलब एक सौ बीस में अठारह से भाग लगेगा, पाँच फैक्टोरियल पाँच का मतलब एक सौ बीस होता है, एक सौ बीस में अठारह से भाग लगेगा नहीं लगेगा, एक सौ बीस में अठारह से नहीं लगेगा, अठारह सत्ते छब्बीस से होता है, सात बार में एक सौ छब्बीस होता है, तो माइनस छः आएगा इसका रिमाइंडर, तो इसका माइनस छः, माइनस छः रिमाइंडर आया। अब देखिए फैक्टोरियल छः ले लेते हैं, उसके आगे फैक्टोरियल छः का मान क्या होता है, छः गुना पाँच गुना चार गुना तीन गुना दो गुना एक, इसमें अठारह से छः त्रिक अठारह, तीन तीन खत्म, तो मतलब ये कट गया, मतलब फैक्टोरियल छः पूरी तरह से कट रहा है। फैक्टोरियल छः का मतलब सात सौ बीस होता है, सात सौ बीस पूरी तरह से कट रहा है। जब पूरी तरह से कटे तो रिमाइंडर कितना आएगा, इसके बाद जीरो जीरो आना शुरू हो जाएगा आपका, यहाँ तक जीरो आएगा, उसके बाद जो घटेगा बढ़ेगा उसमें अठारह से भाग दीजिए। देखिए ये माइनस में छः, ये प्लस में छः, ख़त्म। अब कितना बचा, छः दो आठ एक, नौ बटे अठारह। अब अठारह से नौ में भाग दीजिएगा, शेषफल कितना बचेगा, नौ। ये आपका आंसर हो गया। आशा करता हूँ समझे होंगे, नहीं समझे तो एक और देख लेते हैं। Factorial one plus factorial two plus factorial three plus factorial चार, ऐसे करते करते फैक्टोरियल निन्यानवे तक जाता है। इसमें बोलता है कि दस से भाग देने पे शेषफल क्या होगा, इसमें पूछता है शेषफल क्या होगा।
तो शेषफल इसको निकालना है। फैक्टोरियल एक में एक में दस से भाग देंगे तो कितना एक शेषफल बचेगा, दो में दस से भाग देंगे तो दो बचेगा, तीन में दस, तीन दूनी छः, छः में दस, दस से भाग देंगे तो इसमें चार, या तो चार बचेगा या तो छः बचेगा। छः ही लेती है पॉजिटिव वाला, नहीं तो निगेटिव वाला चार भी ले सकते हैं आप, कोई बात नहीं, छः ले लिए हम। प्लस चार का फैक्टोरियल कितना हुआ, चार तिया बारह दूनी चौबीस, चौबीस में दस से भाग दीजिए चार शेष बचेगा। प्लस पाँच का फैक्टोरियल कितना हो जाता है, एक सौ बीस, एक सौ बीस में दस से भाग दीजिएगा पूरी तरह से कट जाएगा, तो मतलब जीरो आ जाएगा। अब इसके बाद जीरो ही आना शुरू हो जाएगा, लास्ट तक जीरो ही आएगा, डिवाइडेड बाय दस। अब देखिए छः चार दस दो बारह एक तेरह, तेरह बटे दस, तो रिमाइंडर कितना हो गया दस, तेरह में दस से भाग दीजिएगा तो आपका तीन शेषफल आएगा। आशा करता हूँ बिल्कुल अच्छी तरह से समझे होंगे वीडियो। अगर कुछ भी डाउट है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम रिप्लाई करेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।